हाँ जी नमस्कार, मैं आपका अपना Rohit Meena. देखिए आज आपको फिजिक्स 2022 के पेपर को हल करवाएंगे। Rajasthan University PG entrance परीक्षा एग्जाम 2012 के पेपर को हल करेंगे। यानी ही पीजी में मास्टर डिग्री करने के लिए, पीजी में एडमिशन लेने के लिए क्या है, एंट्रेंस लेती है राजस्थान यूनिवर्सिटी। तो उस एंट्रेंस पेपर के लिए प्रीवियस ईयर के पेपर पढ़ना बहुत अधिक आवश्यक है। तो आज हम बात करेंगे राजस्थान विश्वविद्यालय पीजी प्रीवियस परीक्षा गत वर्ष के सॉल्व पेपर और गत वर्ष में कौन सा 2012 में और फिजिक्स सब्जेक्ट का पेपर की बात करेंगे। तो देखिए ये तो आपको रोल नंबर वगैरह आप O M R sheet, signature, candidate, date of examination, signature of, तो ये सिग्नेचर आप सब चीज़ नेगेटिव मार्किंग होती नहीं है। नीले ब्लू बॉल पेन का ये बिल्कुल सारे निर्देश मैंने पहले करा चुका हूँ। तो आज हम सबसे पहले URATPG 2012 के पेपर की बात करेंगे। इसमें एक बात मैं आपको बता दूं कि जो क्वेश्चन आते थे social awareness, current affairs, Rajasthan GK, mathematics, सारे क्वेश्चन हटा दिए गए हैं। जो 10 क्वेश्चन आते थे वो हटा दिए गए हैं। अब टोटल 100 क्वेश्चन आते हैं आपके राजस्थान यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस एग्जाम में। तो उन, हम उन्हीं क्वेश्चनों को हल करेंगे जो आपकी सब्जेक्ट फिजिक्स से ही पूछे जाते हैं। तो हम 11 से स्टार्ट करेंगे। यहाँ 11 आपका फिजिक्स का क्वेश्चन है। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, यदि एफ वेक्टर एक संरक्षी बल है तो, तो क्या होगा, तो ये पूछा है आपसे। तो इसका देखिए del vector into F vector बराबर जीरो होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, A option is the correct answer. तो 11 का राइट आंसर ए ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 12 नंबर क्वेश्चन है, एक मिमी त्रिज्या एवं 2 मीटर लंबाई का इस्पात का तार छत से लटकाया हुआ है। 5 केजी का द्रव्यमान तार के दूसरे छोर से लटकाया हुआ है। तार में संग्रहित ऊर्जा का मान होगा। तो मान पूछा है, इसके लिए आपको बाई दिया है ट्वेंटी इंटू टेन की power ten nanometre square and gram बराबर टेन मीटर उसमें मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर पूछा है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इस 12 का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी five by four five into ten की पावर माइनस टू जूल। इसका राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 13 नंबर। तो 13 नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे। यदि एक चकती जिसकी त्रिज्या आर तथा द्रव्यमान एम है एक नत तल पर नीचे की ओर लुढ़कना प्रारंभ करती है तो किसी भी समय इसकी रेखीय गतिज ऊर्जा एवं घूर्णीय घूर्णीय घूर्णन गतिज ऊर्जा का अनुपात होगा। अनुपात पूछा है, रेखीय गतिज ऊर्जा और घूर्णीय घूर्णन गतिज ऊर्जा का अनुपात पूछा है। तो क्या होगा अनुपात भाइयों, तो इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी 13 का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, फोर रेशियो वन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 14, एक अभियांत्रिक सिस्टम को खोखले पाइपों से सहारा देते हैं क्योंकि, एक अभियांत्रिक सिस्टम को खोखले पाइपों से सहारा देते हैं क्योंकि, क्योंकि खोखले पाइपों की ज्यामितीय जड़त्व आघूर्ण अधिक होता है। तो इसका right answer C option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट आपका फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, द्रव्यमान केंद्र के संबंध में, द्रव्यमान केंद्र के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? आपसे ट्रू कथन पूछा है, तो द्रव्यमान संबंध के संबंध में, द्रव्यमान केंद्र के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो फिफ्टीन का राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी द्रव्यमान केंद्र। निर्दिष्ट तंत्र में निकाय, निर्दिष्ट तंत्र में निकाय का कुल रेखीय संवेग हमेशा क्या होता है? शून्य होता है, यानी बच्चों क्या होता है? जीरो होता है। इसके बाद बात करेंगे, हाँ जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि चित्र में दिखाया गया बक्सा, यानी जो चित्र में दिखाया गया है जो बक्सा है एम द्रव्यमान का, कितने त्वरण से गति करे कि उसमें रखा हुआ द्रव्यमान एम द्रव्यमान के बक्से के धरातल पर मिलीग्राम प्रति थ्री बल लगाए। तो इसकी बात, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा सिक्सटीन का ए ऑप्शन, दो ग्राम प्रति थ्री नीचे की ओर क्या लगाया जाए, बल लगाया जाए। तो इसका right answer A option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे। डेल स्क्वायर साइन का मान अवलंबिक वक्र रेखीय तंत्र में होगा, डेल स्क्वायर साइन का मान अवलंबिक वक्र रेखीय तंत्र में होगा तो कितना होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, ये वाला जो आंसर है। देखिए दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, मैं हूं बायोलॉजी स्टूडेंट, लेकिन आपकी रिक्वायर थी इसलिए मैंने पेपर मंगवाए थे, तो आपको मैं करा रहा हूं, इसलिए मेरे को इतना नॉलेज नहीं है, तो लेकिन मैं आपको आंसर की तो करवा ही सकता हूं। तो इसका right answer A option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे, आधा थोड़ा दिमाग आप भी लगा लेना दोस्तों ताकि आप हल कर लेना। मैं सॉल्यूशन मैं आपको आंसर की बता सकता हूँ लेकिन हल नहीं करा सकता क्योंकि मैं I am biology student. देखिए एटीन नंबर की बात करेंगे कि एक तरल पदार्थ का यंग किसी बिंदु पर, एक तरल पदार्थ का वेग किसी बिंदु पर कितना होता है? एक तरल पदार्थ है, प्योर मटेरियल है, उसका वेग वेलोसिटी की बात की है तो किसी पॉइंट पर कितना होगा इसकी बात की है। तो 18 का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, यानी द्वितीय कोटि का मिश्रित प्रदेश होगा, द्वितीय कोटि का मिश्रित प्रदेश होगा, यानी C option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की 19, समाकलन माइनस वन से one P naught x d x का मान होगा कितना होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B option, A B option यानी एक होगा, इसका मान कितना होगा, एक होगा। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी, गोलीय निर्देशांकों में प्रदर्शित लाप्लास समीकरण के हल के त्रिज्य घटक की आर निर्भरता होगी, आर निर्भरता कितनी होगी? तो ट्वेंटी का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी R N R N plus one, इसका राइट आंसर हो जाएगा B option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन की, डायराक डेल्टा फलन के लिए निम्न में से कौन सा संबंध सही नहीं है? डायराक डेल्टा फलन के लिए निम्न में से कौन सा संबंध सही नहीं है, नहीं की बात की है, तो ट्वेंटी का राइट आंसर क्या हो जाएगा ए ऑप्शन, नहीं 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 ट्वेंटी, ट्वेंटी वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा ए ऑप्शन, बिल्कुल एक्स डेल एक्स बराबर जीरो, कितना एक्स डेल एक्स बराबर जीरो। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन की, डेल उसका है ए म्यू बराबर minus mu naught J mu, निम्न में से किसका उचित प्रदर्शन है? निम्न में से किसका उचित प्रदर्शन है? तो ट्वेंटी का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी मैक्सवेल समीकरण का सह परिवर्ती रूप। मैक्सवेल समीकरण का सह परिवर्ती रूप क्या है? ये वाला जो ऊपर दिया हुआ है आपको। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, चित्र में दिखाए गए, जो सामने आपको चित्र दिख रहे हैं, दिखाए गए परिपथ की संधि या एक तथा दो के मध्य विभवांतर B two minus B one है, B two minus B one है, तो इसका राइट आंसर बताइए। तो ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर क्या हो जाएगा? D option is the correct answer. और डी ऑप्शन में क्या है? Minus minus zero point sixty six six volt, minus zero point six six volt. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, एक इलेक्ट्रॉन बराबर hundred sine thousand T volt तथा हंड्रेड ओम प्रतिरोध व मेगा हर्ट्ज प्रेरक प्रेरकत्व के श्रेणी संबंधन के तुल्य प्रतिबाधा वाले जनित्र से अधिकतम ऊर्जा संचरण के लिए आवश्यक लोड है। आवश्यक लोड पूछा है बच्चों, तो कितना होगा आवश्यक लोड? तो सौ ओम, सौ ओम प्रतिरोध तथा दस माइक्रो एफ म्यू एफ धारिता का श्रेणी क्रम संयोजन। इसका राइट आंसर क्या हो गया? चौबीस नंबर, चौबीस का D option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे next question, next question twenty five, निम्न में से कौन सा परिपथ चित्र फर्स्ट में दर्शाए परिपथ का सही तुल्य प्रति परिपथ है? सही तुल्य परिपथ है। निम्न में से कौन सा परिपथ चित्र एक में दर्शाए परिपथ का सही तुल्य परिपथ है? सही तुल्य परिपथ पूछा है, तो इसका राइट आंसर बताइए। देखिए आप परिपथ देख सकते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो 25 का राइट आंसर आपके सामने पेश होता हुआ, इसका राइट आंसर हो जाएगा A option is the correct answer. ठीक है, इसके बाद इसका राइट आंसर ए ऑप्शन हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे 26, एक पूर्ण तरंग दिष्टकारी दो पीएन संधि पीएन संधि दिष्टकारियों तथा 800 ओम लोड प्रतिरोध से बनाया गया है। इसमें कोई फिल्टर परिपथ नहीं है। यदि पीएन संधियों का अग्रगतिक प्रतिरोध 200 ओम हो तो दिष्टकारी की दक्षता होगी। तो ये आप हल कर सकते हैं क्योंकि आप फिजिक्स के स्टूडेंट हैं, मैं I am biology student, इसलिए मैं हल नहीं कर सकता, लेकिन आपकी रिक्वायर थी तो आपकी इस रिक्वायर को मैं पूरा कर रहा हूं, तो आपका लाइक तो बनता है दोस्तों, लाइक कीजिएगा और लाइक करेंगे तो मैं आपको कंटेंट अच्छे अच्छे प्रदान करूंगा। अगर इस पेपर की पीडीएफ चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर है, वहाँ भी मेरे कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, मैं पीडीएफ आपको सेंड कर दूंगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा eighty one point two percent. ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो गया? Eighty one point two percent. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? सतत सत्य कथन पूछा है, ट्रू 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 कथन पूछा है आपसे।
तो सत्य कथन बताइए 27 का राइट आंसर क्या होगा? तो इसका सत्य कथन है एल सेक्शन फ़िल्टर के लिए उर्मिका गुणांक आर एल पर निर्भर नहीं करता, आर एल पर निर्भर नहीं करता। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? B option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, 28 नंबर क्वेश्चन की। चित्र में दिए गए तार्किक परिपथ के लिए सही बुलियन सूत्र है, सही बुलियन सूत्र सूत्र सही बुलियन सूत्र पूछा है। नीचे आपके ये तार्किक परिपथ है, इसके लिए सही बुलियन सूत्र पूछा है, फॉर्मूला। तो 28 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 28 का राइट आंसर हो जाएगा C option, A dot B, A dot B. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं 29, निम्न में से कौन सा गुण विद्युत चुम्बक विद्युत चुम्बकीय तरंगों का सही है? विद्युत चुम्बकीय तरंगों के लिए सही पूछा है, सही गुण। तो देखिए 29 का राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, जो कि आपको यहाँ प्रदर्शित है। तो विद्युत क्षेत्र सदिश एवं चुंबकीय क्षेत्र सदिश के विद्युत चुंबकीय तरंग संचरण की दिशा में घटक का मान अधिकतम होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया है? D option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, थर्टी नंबर क्वेश्चन, दो समरूप युग्मित दोलकों की प्रसामान्य विधाओं की आवृत्ति पांच हर्ट्ज है। दोनों दोलकों के अधिकतम आयामों के मध्य समय अंतराल होगा, कितना समय अंतराल होगा? तो थर्टी का राइट आंसर क्या हो जाएगा? A option zero point one second समय अंतराल होगा। कितना होगा? 0.1 सेकेंड समय अंतराल होगा। इसके बाद नेक्स्ट थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, प्रगामी तरंग बाई बराबर साइन पाँच सौ पाई टी माइनस पाई बटा सेवेंटी एक्स इकाई की तरंग दैर्ध्य होगी। इसकी तरंग दैर्ध्य पूछिए आपसे, तो थर्टी फ़र्स्ट का राइट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन, यानी 140 यूनिट। इसकी तरंग दैर्ध्य कितनी होगी? 140 यूनिट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू नंबर, विद्युत चुम्बकीय विद्युत चुम्बकीय तरंग के किसी माध्यम में संचरण के दौरान, विद्युत चुम्बकीय तरंग के किसी माध्यम में संचरण के दौरान विद्युत विद्युत चुम्बकीय तरंग विद्युत चुंबकीय तरंगों के किसी माध्यम में संचरण के दौरान क्या होता है कि विद्युत जो और विद्युत चुंबकीय के मध्य समान होंगे। एक सेकंड साथियों, इनकी फुल फॉर्म आप देख लेना, मुझे तो याद नहीं आ रही, लेकिन बत्तीस का राइट आंसर रह जाएगा सी ऑप्शन। इसके बाद थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि एक श्रेणी क्रम में जुड़े एलसीआर परिपथ की बैंड चौड़ाई होगी। एक श्रेणी क्रम में जुड़े एलसीआर परिपथ की बैंड चौड़ाई पूछी आपसे, तो थर्टी थ्री का राइट आंसर क्या हो जाएगा? A option R upon L, R upon L, R by L. इसके बाद next question thirty four number question की बात करेंगे। जब किसी सरल आवर्ती गति को सरल आवर्ती गति को गतिज ऊर्जा उसकी कुल ऊर्जा की 90 प्रतिशत है तो उस समय विस्थापन और आयाम का अनुपात पूछा है, आयाम और अनुपात पूछा है तो कितना होगा? 34 का राइट आंसर हो जाएगा under root zero point one, under root zero point one इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 35, ऊपर दिखाया गया कला चित्र, ऊपर दिखाया गया कला चित्र फेज डायग्राम है, में खंड ताप और दाब की उन अवस्थाओं को निरूपित करता है जिनके अंतर्गत पदार्थ की ठोस व गैस अवस्थाएं संतुलन में होती हैं, संतुलन में होती हैं। तो बताइए 35 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 35 का राइट आंसर हो जाएगा ए सी, ए सी यानी B option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट 36 नंबर क्वेश्चन की। एक कला चित्र का गलन ताप वही है जो है, एक कला चित्र का गलन ताप वही है जो है, तो जमाव बिंदु क्या है? गलन ताप। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे 37 नंबर क्वेश्चन। किसी गैस की एंथैल्पी जूल थॉमसन प्रसरण के पूर्ण एवं पश्चात क्रम से 80 कैलोरी एवं 120 कैलोरी है। यदि निर्गत द्रव्य निर्गत द्रव की एंथैल्पी 40 कैलोरी हो तो गैस द्रवित अंश होगा कितना होगा? तो 37 का राइट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन यानी 0.66 is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे 38 नंबर क्वेश्चन की। 100 ग्राम पानी जो 30 डिग्री सेल्सियस पर है, 0 डिग्री सेल्सियस के 200 ग्राम पानी में मिलाया जाता है तो एंटोर एंट्रोपी में कुल परिवर्तन होगा कितना होगा, लगभग कितना परिवर्तन होगा? तो 38 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन यानी पॉजिटिव 0.37 किलो कैलोरी इसका क्या होगा, परिवर्तन होगा। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, 39 नंबर क्वेश्चन की। एक उपरोधक प्रक्रिया के लिए, एक उपरोधक प्रक्रिया के लिए 39 में एक उपरोधक प्रक्रिया के लिए डी यू बराबर क्या होता है? जीरो होता है। डी यू बराबर डी यू बराबर क्या होता है? जीरो होता है। इसके बाद 40 नंबर क्वेश्चन है कि एक कार्नो इंजन स्रोत में 127 डिग्री सेल्सियस ताप पर 100 कैलोरी ऊष्मा लेता है तथा सिंक को 80 कैलोरी ऊष्मा देता है तो सिंक का ताप कितना होगा? बताइए बच्चों कितना होगा? तो 40 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन यानी 47 डिग्री सेल्सियस होगा। कितना होगा? 47 डिग्री सेल्सियस होगा। इसके बाद 41 का राइट आंसर देखेंगे, 41 क्वेश्चन की जांच करेंगे। किसी क्षेत्र में द्रव्यमान के एक कण का तरंग फलन E X P minus K X दिया हुआ है, प्रायिकता धारा घनत्व का मान होगा, प्रायिकता धारा घनत्व का मान पूछा है तो 41 का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन यानी शून्य। कितना होगा? शून्य। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 42, एक द्विविमीय बॉक्स में एक मुक्त कण का तरंग फलन A E X P minus I K X X plus K Y Y दिया हुआ है तो एक ही बीमाएं होंगी, बीमाएं पूछी है आपसे तो बीमा कितनी होगी? 47 का राइट आंसर हो जाएगा एल माइनस वन यानी L minus one, C option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे 43 नंबर क्वेश्चन की कि बी बराबर one by two M W square X square विभव के आवर्ती दोलन में एक कण का तरंग फलन फाई साई बराबर A X E X P minus A X square, इस तरंग फलन के संगत क्षमता एवं ऊर्जा का मान होगा, क्षमता एवं ऊर्जा का मान कितना होगा? तो 43 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन विषम three by two H psi, विषम three by two H psi. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 44, कोणीय आवृत्ति ओमेगा, कोणीय आवृत्ति को क्या बोलता है? ओमेगा, और एवं तरंग संख्या के एक दूसरे से ओमेगा बराबर अंडर रूट जी के द्वारा संबंधित है, जहां जी गुरुत्व त्वरण है। इन तरंगों के कला एवं समूह वेग के मध्य संबंध होगा। संबंध पूछा है, सूत्र पूछा है, संबंध का मतलब सूत्र होता है, तो इनके मध्य कौन सा सूत्र होगा? तो फोर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन बी आर बराबर B P upon two, B R बराबर बी पी अपॉन टू। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट फोर्टी फाइव क्वेश्चन है, यदि किसी कण की स्थिति में अनिश्चितता डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य के तुल्य है तो उसके वेग में अनिश्चितता होगी। वेग में अनिश्चितता कितनी होगी? तो 45 में B option is the correct answer, B by two. वेग में अनिश्चितता कितनी होगी? B by two, B option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 46, गोली harmonic by one M theta comma psi phi phi के लिए, फाई के लिए कोणीय संवेग के लिए जेड घटक का आई आईगन मान होगा। आईगन मान पूछा है आपका, आपके सामने, तो 46 का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन एम एस। इसके बाद बात करेंगे B option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे 47 नंबर क्वेश्चन की। यदि किसी सरल घनीय जालक का जालक नियतांक है 2.8 ये तो जीरो वन वन तलों के मध्य की दूरी होगी लगभग कितनी होगी? तो 47 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? C option is the correct answer, 2.0 angstrom, 2.0 angstrom होगी। इसके बाद बात करेंगे 48 नंबर क्वेश्चन की। अंतः केंद्रित घनीय अभाज्य कोष्ठिका का आयात होगा, आयतन कितना होता है? अंतः केंद्रित घनीय अभाज्य कोष्ठिका का आयतन होता है कितना होता है? तो 48 का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी ए की पावर थ्री बाई टू, ए की पावर थ्री बाई टू। इसके बाद next question 49 number question है, कम तापों पर ठोस की ऊष्माधारिता ताप के साथ परिवर्तित निम्नानुसार होती है, निम्नानुसार होती है। तो 49 में बी ऑप्शन 83, 83। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट 50 नंबर क्वेश्चन, समांगी माध्यम में आवर्ती परास वी से बी प्लस डी वी के मध्य विधाओं की संख्या समानुपाती होती है, समानुपाती होती है। तो 50 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 50 का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन बी के, बी के समानुपाती होती है। किसके समानुपाती होती है? बी के समानुपाती होती है। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। 51 नंबर क्वेश्चन, लॉरेंज संख्या है, लॉरेंज संख्या है, तो लॉरेंज संख्या क्या है? तो इस ए, ए एक नियत संख्या है। लॉरेंज संख्या क्या है? एक नियत संख्या है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 52, कम तापों पर धातु की प्रतिरोधकता निर्धारित होती है, कम तापों पर धातु की प्रतिरोधकता निर्धारित होती है। तो 52 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 52 का राइट आंसर है ए ऑप्शन। इलेक्ट्रॉनों की फेनॉन से प्रकीर्णन द्वारा, इलेक्ट्रॉनों की फेनॉन से प्रकीर्णन द्वारा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 53 नंबर, विद्युत क्षेत्र ई एक्स बराबर के बाई ई वाई बराबर के नॉट जेड ई जेड बराबर जीरो के कल का जेड अवयव पूछा है, तो जेड अवयव कितना होगा? तो जेड अवयव 53 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन इज द शून्य होगा। कितना होगा? शून्य, यानी जीरो होगा। एक मिनट, सॉरी माय मिस्टेक।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कितना होगा? फोर्टी थ्री, फोर्टी फाइव, एक सेकेंड। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टी फोर, आर त्रिज्या के खोखले गोलीय खोल के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई, ई वेक्टर की खोल के केंद्र में दूरी आर वेक्टर पर निर्भरता है। आर वेक्टर पर निर्भरता पूछी है तो आपसे इसका राइट आंसर क्या होगा? ये आपसे सामने चित्र बन रहे हैं। हाँ, तो इसका राइट आंसर 54 का राइट आंसर आपके सामने आता हुआ प्रस्तुत होता हुआ बताइए, इसका राइट आंसर होगा B option is the correct answer. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 55, चित्र में दिखाए गए तार, चित्र में दिखाए गए तार में धारा आई प्रवाहित हो रही है तो बिंदु पी, बिंदु पी पर चुंबकीय क्षेत्र है, बिंदु, बिंदु पी पर कितना चुंबकीय क्षेत्र होगा? तो 55 का राइट आंसर क्या होगा? 55 का राइट आंसर आप जल्दी से जल्दी देखेंगे, यहाँ 55 का राइट आंसर होगा A option is the correct answer, mu naught I up by four pi R, mu naught I, mu naught I by four pi R, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके 46 नंबर क्वेश्चन है, एक सीधी रेखा में तीन आवेश रखे हुए हैं, एक सीधी रेखा में कितने आवेश रखे हुए हैं? तीन आवेश रखे हुए हैं। दो का आवेश प्लस क्यू है जो आपस में डी दूरी पर है, तीसरा आवेश माइनस टू क्यू है। प्रथम दो आवेशों के बीच उनसे बराबर की दूरी पर है। आवेशों के इस समूह के लिए निम्न का मान शून्य नहीं है। तो 56 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, चतुर्गुणांक, चतुर्गुणांक। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट 57 की। विभव क्षेत्र बी बराबर three x square by minus by Z के लिए निम्न में से क्या सत्य नहीं है? निम्न में से क्या सत्य नहीं है? तो 57 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन, एक बिंदु one comma zero comma minus one, B और ई विलोप्त है, बी और ई क्या है? विलोप्त है। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। Next question 58 number question, निम्न समीकरणों में से कौन सा एक रेखीय एक समान माध्यम के लिए मैक्सवेल समीकरण नहीं है? मैक्सवेल समीकरण नहीं पूछा है, तो 58 का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, ये इसका क्या है? मैक्सवेल समीकरण नहीं है। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट 59 नंबर क्वेश्चन, लैम्डा तरंग दैर्ध्य के एक समतल तरंगाग्र को बी दूरी पर स्थित किसी बाह्य बिंदु के सापेक्ष कई अर्धावर्ती कटिबंध कटिबंधों में विभाजित किया जाए तो तीसरे अर्धावर्ती कटिबंध का क्षेत्रफल होगा, क्षेत्रफल कितना होगा? तो 59 का राइट आंसर हो जाएगा pi B lambda, pi B lambda कितना होगा? पाई बी लैम्डा। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे। 60 न्यूटन वलय के प्रयोग में फ्रिंजें बनती हैं, न्यूटन, न्यूटन वलय के प्रयोग में फ्रिंजें बनती हैं, तो किस प्रकार की फ्रिंजें बनती हैं? न्यूटन तो न्यूटन बल के प्रयोग में कितने, किस प्रकार की फ्रिंजें बनती हैं? तो सिक्सटी का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, समतल दर्पण से प्रकाश के परावर्तन से, समतल दर्पण से प्रकाश के परावर्तन से क्या बनती हैं? फ्रिंजें बनती हैं। A option is the correct answer. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। दो स्लेट द्वारा फ्रनहॉपर विवर्तन के किसी प्रयोग में स्लेट चौड़ाई 0.16 मिमी तथा स्लेटों के बीच दूरी 0.8 मिमी है तो विवर्तन पैटर्न में अनुपस्थित क्रम होगा। विवर्तन पैटर्न में अनुपस्थित क्रम होगा, बताइए क्या होगा? तो 61 का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, six comma twelve comma eighteen. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पेश होता हुआ 62। जब एक पतली पारदर्शी पदार्थ की पट्टिका किसी मोटाई 6.3 point three into ten की पावर माइनस फोर सेमी है को किसी एक व्यक्ति व्यतिकरण पुंज के रास्ते में रख दिया जाता है तो केंद्रीय फ्रिंज अपने मूल स्थान से सरक जा सरक कर छठी चमकीली फ्रिंज के स्थान पर पहुंच जाती है। यदि प्रकाश की तरंग दैर्ध्य five five thousand four six four sixty A vector हो तो प्रयुक्त पट्टिका के पदार्थ का अपवर्तन गुणांक होगा। प्रयुक्त पट्टिका के पदार्थ का अपवर्तन गुणांक कितना होगा? तो इसमें 62 का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, कितना होगा? एक पॉइंट फाइव टू, एक पॉइंट फाइव टू। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, 63 नंबर क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही कथन, सही नहीं कथन पूछा है आपसे, तो डी ऑप्शन होगा इसका राइट आंसर। तो इसमें कौन सा कथन, जॉन प्लेट, जॉन प्लेट जो है, जॉन प्लेट में बैंगनी प्रकाश की फोकस दूरी लाल प्रकाश की फोकस दूरी से अधिक होती है, ये इसका रॉन्ग है, रॉन्ग है, ये कथन कैसा है? रॉन्ग है। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन 64 नंबर क्वेश्चन है। समतल ध्रुवित प्रकाश एक क्वार्टर प्लेट से इस प्रकार गुजरता है कि उसकी प्रकाशीय अक्ष पृष्ठ के समांतर है। पारगमित प्रकाश के समतल ध्रुवित होने के लिए प्लेट की न्यूनतम मोटाई होनी चाहिए। तो न्यूनतम मोटाई कितनी होनी चाहिए? तो 64 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये ऑप्शन 27.5 माइक्रोमीटर, 27.5 माइक्रोमीटर। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन 65। एक नाभिक की त्रिज्या आर बराबर one point twenty five into A one by three femtometre होती है एवं एक परमाणविक संहिता इकाई ए एम यू एक point sixty seven into ten की पावर माइनस माइनस ट्वेंटी सेवन किग्रा है। नाभिक का घनत्व होगा, नाभिक का घनत्व होता है तो सिक्सटी फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा? C option is the correct answer, two into ten की पावर माइनस सत्रह किग्रा मीटर स्क्वायर होगा। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी सिक्स की बात करेंगे। गलत कथन चुनिए, गलत कथन चूज करना है सिक्सटी सिक्स, तो गलत कथन चूज करना है तो डी, नाभिकीय बल चक्रण पर निर्भर नहीं करते। नाभिकीय बल किस पर निर्भर नहीं करते? चक्रण पर निर्भर नहीं करते। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D option is the correct answer.
इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन 67, ई नेगेटिव ई पॉजिटिव युग्म उत्पादन के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा है, यानी इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन नेगेटिव को उत्पादन करने के लिए आवश्यक ऊर्जा कितनी होनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, एक पॉइंट जीरो दो मेगा वोल्ट की होनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कितना है? 68, यानी सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। एक साइक्लोट्रॉन जिसमें प्रोटॉनों को त्वरित करने के लिए एक पॉइंट छः टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र लगाया जाता है, में डी पर लगने वाले प्रत्यावर्ती विद्युत क्षेत्र की आवृत्ति क्या होगी? प्रोटॉन का द्रव्यमान एक पॉइंट सिक्सटी सेवन इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के है। तो 68 का राइट आंसर कितना होगा? तो C, C option is the correct answer, twenty one point thirty five megahertz. इसके बाद बात करेंगे 69 न्यू न्यूट्रॉन की क्यू बार्क संरचना है, न्यूट्रॉन की क्यू बार्क संरचना क्या है? तो 69 का राइट आंसर हो जाएगा B option U U D, U U D. इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, 70 नंबर क्वेश्चन की। एक नाभिकीय रिएक्टर में कड़ी क्रिया चेन रिएक्शन को बसित करने के लिए प्रयोग की जाती है, प्रयोग की जाती है तो इसका राइट है ग्रेफाइट की छड़ें प्रयोग की जाती है। किसकी प्रयोग की जाती है? ग्रेफाइट की छड़ें। ठीक है, तो साथियों कोई भी मिस्टेक हो तो सॉरी, मैं आपको क्षमा चाहता हूँ, लेकिन आपकी रिक्वायर थी कि पेपर चाहिए तो मैंने कहीं से पेपर मंगाया था और आपको यहीं से यूट्यूब चैनल पर डाला है। तो आपको लाइक और सब्सक्राइब करने और शेयर करने की ज़रूरत है। Thank you so much watching this video, thank you so much watching this video. Number मैं आपको यहाँ लिख देता हूँ, अगर इस पेपर की पीडीएफ आपको चाहिए तो nine nine eight two six six zero six zero one यहाँ आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पर। ठीक है, थैंक यू. नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे आपके 2014 पेपर के साथ।